चैनल वाई, चैनल वाई, अ साउथेशन कनेडियन चैनल स्टाफ तो अड़े वारे गालबात कार दे रहांदे सी, और वहार वदा आएक दी जानकारी दिन दे सान, मेरे जेल जान फिच्छों तुसी बहुत चंगा कम कीता है, केजरीवाल ने अगे किया के मेनू ये चिंता रहांदी सी, के मेरे अंदर जानकार न दिली अंदर कम रु मैं समझता हूं ये किसी चमतकार से कम नहीं था, और जो पिछले महीने डेड महीने के इंसिडेंट्स हुए है, उससे तो मुझे ये लग रहा है कि भगवान हम लोगों से कुछ करवाना चाह रहा है, और ये जितना कुछ हो रहा है हम तो निमित मात रहे हैं, भगवान ही सब कुछ कर रहा है, अंदर आप लोगों के बारे में पता चलता रहता था, अंदर वहां का जो स्टाफ है, वहां के सिक्यूरिटी वाले हैं, उनसे बात करता रहता था था, वो हरे में लेकी जानकारी दे देते हैं, तो पीछे से आपको लोग बहुत अच्छा काम कर रहे थे, मेरे को यही चिंता रहती थी कि अगर मेरे अंदर जाने की वज़े से दिल्ली के अंदर काम रुक गए, अस्पतालों में दवाईयां मिलनी बंद हो गई, बिजली में गडबड हो गई, पानी में दिक्कत हो गई, तो फिर इनको एक बहाना मिल जाएगा, चुनाव के बीचो बीच हम लोग एक तरह से नेरेटिव भार जाएंगे, लेकिन आप सब लोगों ने बहुत अच्छा काम किया अपने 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 इलाके के अंदर, और सारी चीजों को संभाल के रखा, ये लो लोगोंने, इनका पूरा प्लान ये था जो BJP वाले भी, गिरफतारी के पहले, जब BJP वाले मिलते थे तो वो यही कहा करते थे, कि अब आपको गिरफतार करेंगे, आपको गिरफतार करने के बाद आपकी पार्टी तोड़ देंगे, दिल्ली में, सरकार गिरा देंगे, और हुआ बिलकुल उल्टा. गिरफतार करने के बाद हमारी पार्टी और ज्यादा एक जूट हो गई अलग-अलग तूटने की बजाए। ना ये हमारी सरकार गिरा पाए ना ये हमारे M.L.A. तॉड़ पाए ना ये हमारी पंजाब सरकार के ओपर डेंट कर पाए इनका पूरा का पूरा प्लान फेल हो गया उल्टे पूरा political narrative जो पूरे देश के अंदर था वो narrative इनके सब के खिलाफ चला गया और इसके लिए सबसे ज़ादा बधाई के बातर आप लोग हैं मुझे पता चला आप मेंसे कई लोगों को इन लोगों ने टच करने की कोशिश की इन लोगों ने कोशिश की तोडने की तरह तरह से लालच देके धंकियां देके मैंने इंडिविजियली आप लोगों से मेरे को पता चलता रहता था किस किस को टच कर रहे हैं लेकिन कोई नहीं टूटा आप लोग सब लोग मजबूत रहे मैं इसके लिए पार्टी भी और देश भी गर्व महसूस करता है आप लोगों के उपर लोगوں को यकिन नी होता है यह पार्टी कैसी है इनका कोई नीहाँ ढूट रहा बाकी तो कई चगे से सुनने आया वो इंदौर वाला चुनाव के पहले ही चौटके चला गया सूरत वाला चुनाव के पहले ही छोटके चला गया और एक हमारी पार्टी है जो दस साल हो गए, बारा साल हो गए, लेकिन ये कोई जाता ही नहीं है, कहीं नहीं जाता है, इनको सारा सब कुछ करके देख लिया, ED की धंकी भी इनके उपर काम नहीं करती, तो ये आप लोगों की मजबूती का नतीजा है, जो आज हम लोग टिके हुए हैं, और आगे भी हमें इसी तरह से मजबूत रहना है, 21 दन के लिए मैं बहार आया हूँ, और दो तारीक को फिर वापस जाना है, तो उसके बाद आप लोगों को पार्टी संभाल के रखनी है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि इस देश को भविश्य अब आम आदमी पार्टी दे सकती है, बाकी सारी पार्टीों को बाकी सारी पार्टीों को इन लोगों ने देश के लोगों ने आज मा के देख लिया, और आज देश का ये हाल है, आम आदमी पार्टी को जब भी मौका मिला, पंजाब में अभी मतर दो साल हो गएं सरकार बने, दो साल के अंदर इतना अच्छा काम कर दिया, और दिल्ली के अंदर जो हमने काम किया, हमारे काम की वज़े से ही, आज लोग हमें पसंद करते हैं, जो भी मीडिया वाले दिखाते हैं, बाइट दिखाते हैं, सड़क पे चलते लोगों से पूछते हैं, वो लोग यही तो कहते हैं, यार केज़िवाल ने इतना अच्छा काम तो इतनी तेजी से आगे बढ़ोगे तो थोड़ी तकलीफ तो उठानी पड़ेगी